Welcome to Math Axis ICSE class 10 semester 1 exam. तो इस वीडियो में आपको Semester 1 exam से रिलेटेड दो इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ। पहली बात तो ये है कि जो Semester 1 exam आपका हुआ है, इसमें आपको होता क्या था कि जैसे मानिए आज हमारा हमने इंग्लिश का पेपर दिया तो जस्ट एक घंटे बाद इंग्लिश का आंसर की हमें मिल जाता था यूट्यूब चैनल के माध्यम से या फिर व्हाट्सएप के माध्यम से या फिर टेलीग्राम के माध्यम से हमें उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट का आंसर की एक घंटे के अंदर प्रोवाइड कर दिया जाता था किसी न किसी तरह से, ठीक है। तो उस आंसर की में क्या था कि बहुत बच्चों ने कहा कि बहुत सारे क्वेश्चन का आंसर गलत दिया गया था, ठीक है। तो icse ने ये कहा है कि विद इन अ वीक, एक हफ्ते के अंदर icse आपके हर एक सब्जेक्ट का ऑफिशियल आंसर की जारी करने वाला है, जो कि आपको icse के वेबसाइट पे मिल जाएगा, जिसमें वो जो भी ऑब्जेक्शंस थे बच्चों के कि ये इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर गलत है या फिर कुछ जो स्कूल के टीचर ने icse को ईमेल किया था कि सर ये मतलब कि ये पर्टिकुलर सेक्शन या फिर ये पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर गलत है या फिर ये आउट ऑफ सिलेबस है, तो उन सभी चीज़ों को डिस्कस करके एक नया और रिवाइज्ड आंसर की आपका जारी किया जाएगा icse की तरफ से, जो कि आपके Semester 1 exam के सभी सब्जेक्ट का होगा, ठीक है। और दूसरा ये एक और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ आ रही है कि icse डिसाइड कर रहा है या फिर क्या लें कि icse के जो मतलब कि बोर्ड ऑफ मेंबर हैं, उन्होंने स्कूल के प्रिंसिपल से या फिर स्कूल से फीडबैक मांगा है कि क्या बच्चों को जो उनके ICSE Semester 1 के क्वेश्चन बुकलेट हैं, यानी कहने का मतलब है जब आप icse का Semester 1 का आप एग्जाम दे रहे थे तो आपको उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट का किसी भी सब्जेक्ट का क्वेश्चन पेपर घर ले जाने के लिए नहीं मिलता था। आपने अपना मतलब कि क्वेश्चन, क्वेश्चन पेपर मिला, उसी में आपको आंसर फिलअप करके और उसी को जमा करना होता था। तो icse ये डिसाइड कर रहा है कि हो सकता है कि शायद आपको जो वह क्वेश्चन पेपर है या तो आपके स्कूल में आपको दिखा दिए जाएंगे या फिर ऑनलाइन, ऑनलाइन माध्यम से आपको icse के साइट पे वो क्वेश्चन बुकलेट प्रोवाइड किए जाएंगे। icse अभी खैर ये मतलब कि अभी कहने का मतलब कि इसका मतलब कोई अभी ऐसा ये icse ने कहा नहीं है, icse इस पर विचार कर रहा है कि हो सकता है कि सभी बच्चों को उनका जो आंसर की है, जो उन्होंने अपना आंसर फिलअप किया है, उसको दिखाया जाए, या तो उनको ऑफलाइन दिखाया जाए या फिर ऑनलाइन दिखाया जाए। तो ये कुछ Semester 1 से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थे जो मैं आपको प्रोवाइड किया हूँ। और जो आपका जो इसके पहले रूल था बेस्ट 5 रिजल्ट कैलकुलेट करने में, जो हम लोग अपना बेस्ट 5 सब्जेक्ट लेते थे, सेम वह नियम लागू रहेगा। यानी कि अभी जो Semester 1 का आपका रिजल्ट आएगा उसमें भी आप अपने जो बेस्ट 5 सब्जेक्ट हैं उन्हीं के मार्क्स को आप काउंट करेंगे।
ठीक है। और अगर आप जानना चाहते हैं कि बेस्ट फाइव क्या होता है तो उससे रिलेटेड एक वीडियो मैंने आपको चैनल पे बना के प्रोवाइड किया हुआ है, उसको जा करके आप देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब आते हैं हम लोग सेमेस्टर टू के बारे में कुछ बात करेंगे। जैसा कि आप सभी का सेमेस्टर वन एग्जाम ख़त्म हो चुका है या फिर कुछ बच्चों का 20 दिसंबर तक ख़त्म हो जाएगा। तो जो आपका आने वाला है semester two semester two exam है, वो सेमेस्टर टू एग्ज़ाम मार्च और अप्रैल में कंडक्ट किया जाएगा। और जहाँ तक मेरा मानना है कि जो आपका सेमेस्टर टू एग्ज़ाम है वो 10 मार्च से स्टार्ट कर लिया जाएगा, क्योंकि अगर ज़्यादा हम लेट करेंगे तो अप्रैल में क्या होता है कि बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के पेपर होते हैं और उस समय एग्ज़ाम कराना पॉसिबल नहीं होगा। तो इसलिए जो आपका सेमेस्टर टू एग्ज़ाम है वो 10 मार्च तक हमारे ख्याल से स्टार्ट कर लिया जाएगा। तो अब हमें करना क्या है कि हमें अपनी जो भी तैयारी करनी है सेमेस्टर टू एग्ज़ाम को लेकर के तैयारी करनी है, क्योंकि सेमेस्टर वन एग्ज़ाम के बारे में अब ज़्यादा सोचने से कोई फ़ायदा है नहीं। तो सेमेस्टर टू एग्ज़ाम के हम लोग कुछ अपने प्रिपरेशन स्ट्रेटजी बनाएंगे ताकि हम लोग सेमेस्टर टू एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर कर पाएँ। तो उसी से रिलेटेड एक वीडियो बहुत जल्द आपको चैनल पे मिल जाएगा, जिसमें आपको ICSE class 10 maths के सेमेस्टर टू एग्ज़ाम के प्रिपरेशन स्ट्रेटजी बताई जाएगी, ताकि इतने कम समय में आप अपने इस जो आपका एक वास्ट सिलेबस है सेमेस्टर टू का, उसको आप काफ़ी कम टाइम में कैसे कंप्लीट करें, और ताकि कम से कम मार्च एग्ज़ाम होने से पहले यानी कि 10 मार्च से पहले आप कम से कम उसको एक से दो बार रिवाइज कर लें, ताकि जो आपका आने वाला सेमेस्टर टू एग्ज़ाम है उसमें आप लोग अपना एक अच्छा मार्क स्कोर कर पाएँ, ताकि आपका जो ओवरऑल रिजल्ट है, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि जो आपका ICSE का रिजल्ट बनेगा क्लास टेंथ का, उस सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू दोनों ही पेपर को कंबाइन करके बनाया जाएगा। दोनों के ही रिजल्ट को सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू के रिजल्ट को कंबाइन करके डिक्लेयर किया जाएगा। तो अगर आप सभी का सेमेस्टर वन एग्जाम किसी कारणवश ख़राब हुआ है तो सेमेस्टर टू में अच्छा मार्क स्कोर करने की कोशिश करें, ताकि जो आपका फाइनल रिजल्ट है वो काफ़ी बेटर बने। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। Thank you.